नमस्कार, मैं हूं मनीषा झा। आप सभी दर्शकों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज देश का 75वां स्वतंत्रता दिवस कुछ अलग अंदाज में मनाया जा रहा है। कोरोना महामारी के चलते इस बार स्कूलों, कॉलेजों सहित सारे सरकारी निजी संस्थानों में परेड, सांस्कृतिक आयोजन तो नहीं हुए, लेकिन देश की आज़ादी की वर्षगांठ को लेकर उत्साह में भी कमी नहीं रही। इस ऑनलाइन दौर में ऑनलाइन बधाइयाँ दी गई और आज़ादी के किस्से कहे सुने गए। यह तो सभी को पता है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमें आज़ादी मिली, लेकिन बहुत कम लोगों को ही पता होगा कि आज़ादी हमें आधी रात के समय मिली थी। इसके पीछे भी एक रोचक कहानी है जिसे आज हम आपके साथ बयां करने जा रहे हैं। ये लॉर्ड माउंटबेटन ही थे जिन्होंने निजी तौर पर भारत की स्वतंत्रता के लिए 15 अगस्त का दिन तय करके रखा था, क्योंकि इस दिन को वे अपने कार्यकाल के लिए बेहद सौभाग्यशाली मानते थे। इसके पीछे की खास वजह थी। असल में दूसरे विश्व युद्ध के दौरान 1945 में 15 अगस्त के ही दिन जापान की सेना ने उनकी अगुवाई में ब्रिटेन के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था। माउंटबेटन उस समय संबद्ध सेनाओं के कमांडर थे। लॉर्ड माउंटबेटन की योजना वाली 3 जून की तारीख पर स्वतंत्रता और विभाजन के संदर्भ में हुई बैठक में ही यह तय किया गया था। 3 जून के प्लान में जब स्वतंत्रता का दिन तय किया गया और सार्वजनिक रूप से घोषित किया गया, तब देश भर के ज्योतिषियों में आक्रोश पैदा हुआ, क्योंकि ज्योतिषीय गणना के अनुसार 15 अगस्त 1947 का दिन अशुभ और अमंगलकारी था। हालांकि विकल्प के तौर पर दूसरी तिथियां भी सुझाई गई, लेकिन माउंटबेटन 15 अगस्त की तारीख पर ही अटल रहे, क्योंकि यह उनके लिए बेहद खास तारीख थी। इसी सब के बीच आखिरकार समस्या का हल निकालते हुए ज्योतिषियों ने बीच का रास्ता निकाला। उन्होंने 14 और 15 अगस्त की मध्य रात्रि का समय सुझाया और इसके पीछे अंग्रेजी समय का ही हवाला दिया, जिसके अनुसार रात 12 बजे के बाद नया दिन शुरू होता है, लेकिन हिंदी गणना के अनुसार नए दिन का आरंभ सूर्योदय के साथ होता है। ज्योतिषी इस बात पर अड़े रहे कि सत्ता के परिवर्तन का संभाषण 48 मिनट की अवधि में संपन्न किया जाए, जो कि अभिजीत मुहूर्त में आता है। बता दें कि यह मुहूर्त ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से आरंभ होकर बारह बजकर पंद्रह मिनट तक पूरे 24 मिनट तक की अवधि का था। भाषण बारह बजकर उनतालीस मिनट तक दिया जाना था। इस तय समय सीमा में ही जवाहरलाल नेहरू को भाषण भी देना था। एक और बाधा थी और वो ये थी कि भाषण को 12 बजे तक पूरा हो जाना था, ताकि स्वतंत्र राष्ट्र के उदय पर पवित्र शंख बजाया जा सके। इस योजना के तहत शुरुआती तौर पर ब्रिटेन से भारत तक जून 1948 तक सत्ता अंतरित किया जाना प्रस्तावित था। फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता प्राप्त करते ही लॉर्ड माउंटबेटन ने भारतीय सेनाओं से आम सहमति बनाने के लिए तुरंत श्रृंखलाबद्ध बातचीत शुरू कर दी, लेकिन सब कुछ इतना आसान नहीं था, खासकर तब जब विभाजन के मसले पर जिन्ना और नेहरू के बीच द्वंद्व की स्थिति बनी हुई थी।
एक अलग राष्ट्र बनाए जाने की जिन्ना की मांग ने बड़े पैमाने पर पूरे भारत में सांप्रदायिक दंगों को भड़काया और हर दिन हालात बिगड़ते चले गए और बेकाबू होते गए। निश्चित ही इन सब की उम्मीद माउंटबेटन ने नहीं की होगी, इसलिए इन परिस्थितियों ने माउंटबेटन को विवश किया कि वह भारत की स्वतंत्रता का दिन 1948 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक एक साल पहले ही पूर्व स्थगित कर दें। 1945 में दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के समय ब्रिटिश आर्थिक रूप से कमजोर हो चुके थे और वे इंग्लैंड में स्वयं का शासन भी चलाने में संघर्ष कर रहे थे। इसी साल ब्रिटेन के चुनावों में लेबर पार्टी की जीत हुई, जिसे भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने हाथों हाथ लिया, क्योंकि लेबर पार्टी ने भारत सहित ब्रिटेन में तत्कालीन उपनिवेश को स्वतंत्रता प्रदान करने का वादा किया था। लिहाजा लॉर्ड वावेल ने भारतीय नेताओं से देश की आज़ादी के बारे में वार्ता करने की पहल की और छुटपुट गतिरोधों के बावजूद इन वार्ताओं ने खासा जोर पकड़ा। फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता के अंतरण के लिए लॉर्ड माउंटबेटन को भारत का अंतिम वाइसराय नियुक्त किया गया। आज हम हमारे देश की आज़ादी की 75वीं सालगिरह मना रहे हैं। इसके लिए हजारों स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने अपने जीवन का त्याग किया और लाखों ने ब्रिटिश हुकूमत को खदेड़ने के लिए लंबा संघर्ष किया ताकि वे देश को लोकतांत्रिक व्यवस्था में ला सके। पिछले 75 वर्षों में हमारा देश जिन स्थितियों से गुजरा उसे बदला तो नहीं जा सकता, लेकिन भविष्य तो हमारे हाथों में ही है। हमें बस इतना भर तय करना है कि अपने अधिकारों को जान सके और लोकतंत्र के कामों में गर्व की भावना से भागीदारी जताएं ताकि हमारा राष्ट्र सही दिशा में आगे बढ़ सके। तो इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ABNN NEWS.